हेलो नमस्कार dear student, welcome to Success Career. आज की इस वीडियो में हम UP triple S C I T I अनुदेशक भर्ती 2022 की जो बहाली की गई है उसमें कोर्ट का फैसला क्या है इस वीडियो पे बात करने वाले हैं। और साथ में सात फरवरी की जो फैसला है कोर्ट का वो क्या है, पेट हटेगा या नहीं, नेक्स्ट हियरिंग डेट क्या होने वाला है, मॉडल पेपर 2022 का कैसे लगाना है, ये वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। सबसे पहले जो candidate UP triple S C PET का एग्जाम दिए थे, ठीक है, और वो अभी मॉडल पेपर के लिए सोच रहे हैं, तो मॉडल पेपर का लिंक मैं आप लोग बता दे रहा हूँ कैसे करना है। सबसे पहले आप लोग अपने मोबाइल में कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा, ठीक है, और गूगल पे आप लोग को सर्च करना है Success Career, S U double C E double S space C A R double E R, ठीक है, Success career सर्च करिएगा गूगल पे। और उसके बाद जो फर्स्ट वाला इंटरफेस आपको यहाँ पे दिखाई देगा, इस पर आप लोग को टाइप करना है Success career, ठीक है। लोगो आप पहचान लीजिए, हल्का ब्लू कलर में जो यहाँ पे ये लोगो है, यही लोगो आपको दिखाई देगा। या आप वैसे डायरेक्ट जाना चाहेंगे तो Success career dot co dot in पर जाकर आप नीचे जाएंगे और सिलेक्ट जो कैटेगरी दिया हुआ है, सिलेक्ट कैटेगरी में आपको आ जाना है यहाँ पे UP triple S C I T I instructor paper, ठीक है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है और syllabus देखना होगा UP I T I instructor syllabus 2021 वाला, तो वो देख लीजिएगा। आपको पेपर देखना है मॉडल पेपर, इसको क्लोज कर लीजिएगा। और उसके बाद आपको UP triple S C I T I instructor model paper mock test 2022 का आप लोगों को यहाँ पे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको नीचे आना है, ओपन करने के बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पे आप लोगों को practice set start the quiz पे क्लिक करके आपको क्विज लगा लेने हैं ना। यहाँ पे हंड्रेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में जैसे पूछे जाएंगे और यहाँ पे संशोधित पुनरीक्षित यानी कि जो भी आप लोगों के syllabus के अकॉर्डिंग ये बनाया गया है। चलिए देखिए आज की जो अपडेट है, क्या अपडेट रहने वाला है वो हम डिस्कस करते रहें। कोर्ट का फैसला क्या था सात फरवरी 2022 का। देखिए कोर्ट के द्वारा आज की केस स्टेटस है जो कि नेक्स्ट हियरिंग डेट इकतीस तारीख था, सॉरी आज जो सात फरवरी था और केस इज नॉट लिस्टेड लिखा है। क्या रीज़न था क्या रीज़न नहीं था ये हम देखिए मैं बता देना चाहता हूँ रीज़न क्या था। और ये जो केस है अब कल की डेट में चला गया है, यानी कि सात फरवरी था, अब जो केस जो हुआ है वो अब सुनवाई होगी उसकी आठ फरवरी 2022 को। क्यों आठ फरवरी 2022 को ये सुनवाई होगा, उसके पीछे रीज़न मैं आप लोगों को डिस्कस कर देना चाहता हूँ, वो लेटर दिखा देना चाहता हूँ। देखिए इसमें जो केस हुआ था ना, तो ये जो बच्चों के प्रति जो जज हैं वो सहानुभूति जताए हैं और जो गवर्नमेंट वकील हैं वो भी आप लोगों को जवाब नहीं दे पाए हैं कि पेट हटेगा क्यों नहीं हटेगा, ठीक है, तो वो भी नहीं दे पाए हैं। रीज़न इसके पीछे ये है, मैं वो लेटर देखिए, वो लेटर आपको यहाँ पे देखिए, ये आर्डर डेट आठ तारीख कर दिया गया है रिक्वेस्ट पे, इस पे हम भी डिस्कस करेंगे अभी। इस लेटर को आप लोग देखिए, देखिए यहाँ तीसरे नंबर पे दिया है unrequested put up this case tomorrow आठ फरवरी दो हज़ार बाईस को, ठीक है, यानी कि 8 फरवरी 2022 को ये केस की सुनवाई होगी कल, जो आज डेट था वो। Additional cause list as first case after the fresh cases, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान देंगे, यहाँ पे तीसरे नंबर में जो कहने का मतलब है कि अनुरोध पर इस मामले को कल यानी कि 8 फरवरी 2022 को अतिरिक्त वाद सूची में नए मामलों के बाद पहले मामले के रूप में रखे गए हैं, ठीक है, जो 7 तारीख को 7 फरवरी 2022 को सुनवाई था। और यहाँ पे और भी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जो आप लोगों से मैं डिस्कस कर देना चाहता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं वरुण कुमार पाठक जी पिटिशनर है, रिस्पोंडेंट में स्टेट ऑफ यूपी है। इसमें बोला गया है ऑनरेबल विवेक चौधरी से here learned counsel for the petitioner, learned standing counsel for the state and Shri Gaurav Malhotra learned counsel for respondent commission, ठीक है। इसमें याचिकाकर्ता के विद्वान अधिवक्ता, राज्य के विद्वान अस्थायी अधिवक्ता एवं प्रतिवादी जो हैं उसके आयोग के विद्वान अधिवक्ता श्री गौरव मल्होत्रा को सुना है, ठीक है। जो दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे learned standing counsel shall seek complete instruction and record for the purpose of which PET examination policy was brought into force by the state government. ऐसा बोला जा रहा है कि स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा यानी कि राज्य सरकार द्वारा पेट को ज़बरदस्ती लागू करवाया जा रहा है ना। इस मुद्दे पर भी स्पष्टीकरण की आवश्यकता है। तो ये जो स्पष्टीकरण मिलेगा कल की जवाब मांगा है, कल आप लोगों को अपडेट में दूंगा 8 फरवरी 2022 को कि पेट लागू होगा कि नहीं, ठीक है। कमीशन के द्वारा ये कल की जो इन्फॉर्मेशन है उसमें पता चल पाएगा। इतना ही मेरे पास अपडेट था जितना मैं आप लोगों को बता पाया हूँ। कल की अपडेट मैं ज़रूर आप लोगों के साथ साझा करूँगा। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आपको कल की डेट में अगर जज ने सुनवाई कर दिया और पेट लागू होगा कि नहीं, अगर दे दिया पेट लागू के साथ main exam, written examination, selection process वगैरह क्या होगा, सारी चीज़ें उसके इंटरव्यू के माध्यम से कंडक्ट किया जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys. मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए बाय।